दोस्तों UPSSSC VDO RE EXAM भर्ती परीक्षा के संदर्भ में अगर देखा जाए तो आप सभी के जो है कमेंट आ रहे हैं कि भैया आखिरकार रिजल्ट की घोषणा हमारे बीच में कब होगी। तो बिल्कुल आज के इस वीडियो में बिल्कुल 100% सत्य खबर के साथ हम आपके बीच में उपस्थित हैं कि फाइनली आपका जो एडमिशन, सॉरी आपका जो रिजल्ट है वो कब जारी होगा, इस वीडियो में हम साझा कर रहे हैं। देखिए यहाँ रिजल्ट इस डेट को जारी होगा। UPSSSC आयोग से बड़ी खबर, क्या कुछ अपडेट्स हैं बिल्कुल इस वीडियो में हम साझा करेंगे। और आप सभी की ये कमेंट आ रहे हैं कि भैया नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अपनाई जाएगी या नहीं जा-, अपनाई जाएगी। 12 जनवरी अगर देखा जाए आज की बड़ी अपडेट आपके बीच में है। यहाँ देखिए कहा जा रहा है DV कट ऑफ इससे अधिक नहीं होगी। आपको पता है आपका जो रिजल्ट होगा, रिजल्ट जारी होगा वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जारी होगा। ठीक है, मेरे कहने का सेंस आप समझिएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यानी अगर कहा जाए DV के लिए आपका रिजल्ट जारी होगा, जिनका सिलेक्शन या कहा जाए जिनका भी रिजल्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जारी हो, जैसे आपका रिजल्ट घोषित हो रहा है, ठीक, और वो रिजल्ट आपका DV के लिए होगा। और यहाँ फाइनल अगर कहा जाए तो हर किसी भर्ती की प्रबल इच्छाएँ होती हैं, जो भी उसमें कैंडिडेट्स होते हैं उनके ज्वाइनिंग लेटर के। तो यहाँ देखिए आपको पता है आगे चुनाव है, चुनाव को मद्देनज़र देखते हुए तमाम ऐसी सूचनाएँ हैं कि ज्वाइनिंग लेटर में विलंब की आशंकाएं हैं, क्या सही है क्या गलत है और फाइनली सेफ स्कोर क्या होगा, 100% सत्य खबर के साथ आपके बीच में उपस्थित हैं। दोस्तों मैं हूं संजय, आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मैं निवेदन करूंगा कि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। सबसे पहले ध्यान दीजिएगा, आप सभी के द्वारा ये तमाम तरह की भ्रामक सूचनाएं, आ, जो है रिजल्ट के संदर्भ में बताई जा रही थी कि फाइनली आपका रिजल्ट इस डेट को जारी हो जाएगा। अगर देखा जाए तो लोग दिसंबर में ही आपको बता रहे थे कि आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा, लेकिन मेरे दोस्त अगर कहा जाए तो रिजल्ट अभी भी नहीं आया है। आज 12 जनवरी आपकी हो गई है। फाइनली अगर हम एक Official Date के बारे में बताएं कि आपका रिजल्ट कब जारी होगा, तो इस रिजल्ट के संदर्भ में अगर हम कहें तो ये मानकर चलिएगा कि आपका जो रिजल्ट है जनवरी के लास्ट और अगर कहें हम फरवरी के सेकंड वीक तक 100% आपका रिजल्ट जो है वो जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, कब तक? जनवरी के लास्ट और फरवरी के फर्स्ट वीक में मैं चैलेंज कर रहा हूं 100% का जारी कर दिया जाएगा। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा, और अगर नॉर्मलाइजेशन की हम बात करें तो बिल्कुल आपको पता है UPSSSC आयोग कहता है कि अगर हम किसी भी भर्ती परीक्षा को एक से अधिक शिफ्ट में हम करा रहे हैं तो उसमें नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया को हम लागू करेंगे और 100 परसेंट ये मानकर चलिएगा, मानकर नहीं चलना है, 100 परसेंट जो है नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया इस वीडियो री एग्जाम रिजल्ट पर जारी जरूर होगी। जारी कहने, करने का मतलब लागू जरूर होगा, ठीक है। और यहाँ देखिए, कुछ लोग कह रहे थे कि भैया इनका फायदा होगा नॉर्मलाइजेशन में, इनका नुकसान होगा। देखिए, नॉर्मलाइजेशन इसीलिए अपनाया ही जाता है कि ना किसी का फायदा हो और ना ही किसी का नुकसान हो, ठीक है, इसलिए आप बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की कट ऑफ इससे ज़्यादा नहीं रहेगी, हम आपको कट ऑफ से भी रूबरू कराते हैं, बाकी चीज़ों पर आगे हम चर्चा करते हैं। आप सेफ स्कोर को भी देख लीजिएगा कि फाइनली आपका सेफ स्कोर कितना रहता है। देखिए, ये कट ऑफ आपके बीच में लगी है, आप कट ऑफ का निर्धारण कर लीजिए। जनरल की कट ऑफ 210 से, ओबीसी की कट ऑफ 206 है, एससी की कट ऑफ एक सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ तिरपन पदों के लिए भर्ती परीक्षा कराई गई। फीमेल की कट ऑफ एक सौ अट्ठानवे, सर्विसमैन की कट ऑफ 170 और फाइनली अगर कहें हम तो फ्रीडम फाइटर की कट ऑफ एक सौ छियानवे होगी। आप कट ऑफ को भी देख लीजिएगा और इसी के क्रम में अगर हम, हम आपसे कहें तो आप सेफ स्कोर को भी अपना आप समझ लीजिएगा। अगर इसके आसपास में आपका स्कोर आ रहा है तो 100% आप अपने आप को सुरक्षित महसूस कर सकते हैं। और यहाँ आगे अगर हम कहें, आपसे सवाल उठता है कि ज्वाइनिंग लेटर में विलंब की आशंका। देखिए, ये चीज़ें तो फिलहाल के लिए मैंने आपसे पहले ही क्लियर कर दिया है कि कोई भी भर्ती प्रक्रिया अगर प्रोसेस में चल रही है तो उस पर जो है, आ, जो है आचार संहिता इत्यादि का कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। आप इसके चक्कर में मत रहिएगा कि हमारे ज्वाइनिंग लेटर में विलंब होगा, सब कुछ प्रोसीजर आपका चलता रहेगा, ठीक है। हालांकि कुछ कहा भी नहीं जा सकता, हो सकता है भर्ती चुनावी मुद्दा बन जाए, ठीक है। फिलहाल के लिए जैसा भी होगा हम चैनल के माध्यम से आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे। बाकी अगर आपकी कोई भी इच्छा, मैंने सेफ स्कोर के बारे में आपको बता दिया, ठीक है, आप सारी चीज़ों से रूबरू हो गए होंगे। मैंने आपसे रिजल्ट को भी बताया कि रिजल्ट आपका जनवरी के लास्ट और फरवरी के फर्स्ट वीक तक 100% घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आशा करते हैं दिए गए जानकारी से आप संतुष्ट हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो समाप्त करते, थैंक्स, धन्यवाद।